हेलो दोस्तो तो कैसे हैं आप स्वागत करता हूँ ग्यानी स्पेक्स योडूब चैनल पे मैं आपका इस वीडियो मां बात करेंगे डीडी वर्सेस केसी मतलब दुर्गापूर डैजलर्स और कृष्णनागर चैलेंजर्स के बीच में बाइजूस बेंगॉल टीट्वेंटी कप का आज जो सेकंड मैच खेला जाएगा उसी के बारे में दोस्तो इस मैच का जब आप टीम बनाने जाएंगे तो आपको दिखेगा आल राउंडर सेक्शन में टॉप चार आल राउंडर को ही जनता 80% या 90% से ज़ादा सिलेक्ट करके बैटा है बट उनके नीचे एक गुपता और इस असीफ हुसेन जिनका सिलेक्शन 1% और 1% है ये Grand League में आपके लिए चमातकार कर सकते हैं और Small League में भी अगर आप रिस्क लेके ट्राइ करते हैं तो बहुत बढ़िया काम कर सकते हैं क्यों कर सकते हैं कैसा इनका recent form रहा है कैसा इनका carrier average सब कुछ हम इस वीडियो में discuss करेंगे दोनों Teams का हर एक player में अच्छे से information लेंगे ground के बाड़े में अच्छे से information लेंगे पूरे tournament के बाड़े में ही अच्छे से information हम इस वीडियो में देने वाले हैं तो वीडियो को complete watch कीजिएगा बिना skip किये। और दोस्तों हम आपसे वादा करते हैं, अगर आप वीडियो को complete watch करते हो, तो वीडियो के end होने तक आपके पास 6-10 player ऐसे होंगे, जिनका selection under 10% है, और उनको अगर आप बाड़ी-बाड़ी अपने team में try करते हो, तो Grand League में आप अच्छा खासा rank लाज सकते हो, तो ऐसे ही in-depth analysis वाला videos, informative videos आपको इसी channel पर मिलते रहेंगे, तो इसलिए channel को जरूर से subscribe कर लीजेगा, और वीडियो को आगे enjoy कीजेगा, और हाँ subscribe करने के बाद उसके बगलवाला बिल बटन को जरूर से all कर दीजेगा, तकि जब भी हम कोई नया वीडियो डाले, notification आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए, आच्छा, तो ये match खिला जाएगा आज शाम को साड़े 8 बजे से, मतलब 8 बजे इसका toss होगा, toss हो जाने के बाद दोनों teams का playing 11 with toss report आपको मिल जाएगा हमाने टेलिग्राम चैनल पे, जिसका link इस वीडियो के description section में आपको मिल जाएगा, आप जाके checkout कर सकते हैं and join कर सकते हैं, दोस्तो venue कौन सा है, Eden Garden Stadium, Kolkata, इस ground में साड़े के साड़े matches इस tournament का खेले जाएंगे due to covid reasons, ठीक है, venue stats अगर आप देख लेंगे, तो T20 matches यहाँ पे total 77 खेले गए हैं, जहाँ पे batting first करने वाला team 31 times जीता है, batting second करने वाला team 46 times जीता है, तो batting second का थोड़ा से जादा favor रहा है, मतलब इस match में भी जो भी team chase करेगा, आप उनको favor करके small league में and grand league में team बना सकते हैं, average score batting first करते वे 160 का है, highest score 2, 232, lowest score 49 का, scoring pattern अगर आप देख लेंगे, कि कौन से range में जादतर cases में scores बनते हैं, तो 150 के नीचे 26 बार बना है, and 170 and 189 के बीच में 23 बार बना है, अगर शुरुवात में अच्छा गासा wicket गिट जाता है, middle overs में acceleration नहीं होता, तो आप 150 के नीचे भी score देख सकते हैं, और अगर शुरुवात अच्छा होता है, जो कि होना चाहिए क्योंकि fresh pitch है, तो इस मैच में आप 170 and 189 के बीच में भी score expect कर सकते हैं, बाकि 150 and 169 के बीच में 18 बार बना हैं, अच्छा, कॉनसे टाइप के बोलर को आपको choose करना है, क्योंकि इस ground पे कॉनसे टाइप के बोलर को ज़्यादा favor मिलता है, वो आपको जानना ज़रूरी है, देखिए, यहाँ पे average सम तुल्ला करने का कोशिश करेंगे, जितना कम average होगा उस बोलर का, उतना better उनको माना जाएगा, right arm orthodox spinner जो है, उनका average है 23 का, उसके बाद leg break bowlers, उसके बाद chinaman bowlers, उसके बाद fast bowlers, फिर lift arm orthodox spinners, उसके बाद medium fast bowlers, तो right arm off break bowlers और leg break bowlers पे आपको ज़्यादा focus करना है, और fast bowlers और medium fast bowlers पे भी आप focus कर सकते हैं, क्योंकि death में डालते हैं, दोस्तो last five matches, इस ground पे अगर आप उठा के देख लेंगे, तो आपको पिछके बादे में और भी जादा अच्छे से अंदाजा हो जाएगा, बढ़ रुकिये, उसके बाद भी बहुत सारा चीज़े हैं, तो इससे आप संतुष्ट बिलकुल मत हो जाएगा, last five IPL matches अगर आप देख लेंगे, तो कुलकाता नाइट राइडर्स और मुंबाई इंडियन्स की बीच में 28 एप्रिल 2019 को हुआ था, मतलब लगभग दो साल पहले, वहाँ पे first inning में बैटिंग करने वाला टीम जीत गया था, KKR ने अच्छा कासा run board पे टांग दिया था, जो average score से बहुत ही ज़ादा था, मुंबाई अच्छा कासा chase किया था बट उसको touch नहीं कर पाए थे, second match KKR वर्सेस राजस्थान रॉयल्स जहाँ पे राजस्थान ने target को chase कर दिया था, 176 का target था, राजस्थान 177 कर दिया था, बैटिंग second करने वाला टीम यहाँ पे जीता, third match KKR वर्सेस RCB जहाँ पे RCB ने 213 कर दिया, KKR ने अच्छा chase किया बट बैटिंग first करने वाला टीम ही जीता, यहाँ पे fourth match KKR वर्सेस CSK जहाँ पे CSK ने target को chase कर दिया, सिर्फ 161 का ही target था, देखिया यहाँ पे 8 wicket गिरा है, शुरुबात में इस match में अच्छा का सा wicket गिरा था, इसलिए middle overs में acceleration नहीं हुआ, तो सिर्फ 160 तक ही score बन पाया, यहाँ पे भी batting second करने वाला टीम जीता, जो 5th match था, यहाँ पे अगर आप देख लेंगे, तो Kolkata Knight Riders और Delhi Capitals के बीच में था, जहाँ पे Delhi ने chase करते हुए match को जीत लिया था, तो इन 5 matches में से 3 बार batting second करने वाला टीम जीता है, और 2 बार batting first करने वाला टीम जीता है, दोस्तों इन 5 matches को मिला के average score अगर देख लेंगे, तो first inning का average score है 191 to 192, second inning का average score अगर देख लेंगे 184 का है, विकेट स्फेल फर्स्ट inning में 27 विकेट गिरे हैं इन 5 matches में, second inning में भी 27 विकेट गिरे हैं, तो काफी close competition रहा है, चाहे average score का हो, चाहे विकेट स्फेल का हो, दोस्तों last, जब हमने analysis किया IPL matches का इसी ground पे, वो था 2 साल पहले का, 2019 का, बड रिसेंटली सैद मुस्ताक अली ट्रॉफी का कुछ matches इस ground पे हुए हैं, जो के इसी साल January में खेला गया है, इसको अगर आप analysis करते हैं, आपको अच्छे से पता चल जाएगा, clear cut instruction मिल जाएगा, कि pitch कैसे behave किया है recently, और आज कैसा कर सकता है, देखिए, यहाँ पे Bengal ने batting first किया, Tamil Nadu उसको chase कर दिया 18 overs में, बाकि Hyderabad 139 for 8 किया, जारखंट उसको लगभग chase करने वाला था, बाकि आसाम बैटिंग first किया, ओरिशा chase कर गया, यहाँ पे जारखंट ने 182 किया, तो ओरिशा को chase करने में दिक्कत हुआ, 128 पे ओल आउट हो गया, आसाम 157 for 5, बिंगॉल chase नहीं कर पाए, क्योंगी collapse हो गया था, बाकि Hyderabad 152 for 7, और तमिल डाड़ू उसको आसानी से, 7 विकेट से मैच को जीत गये थे, और chase कर दिये थे, यहाँ पे बैटिंग first करने वाला टीम, 6 में से 2 मैचस जीता है, और बैटिंग second करने वाला टीम, 6 में से 3 मैच जीता है, तो यहाँ पे भी बैटिंग second का, थोड़ा सा जादा फेवर रहा है, बाकि tie हुआ हा एक मैच, दोस्तों ground को लेके, और pitch को लेके, जितना information लेना जरूरी था, हम ले चुके हैं, अब बारी बारी हम दोनों टीम्स के बारे में, और दोनों टीम्स में मौजूद हर एक प्लेयर के बारे में, करते हैं हम कृष्णे नगर चैलेंजर से, जिनका कैप्टेन है अर्णप नंदी, नंदी साफ मतलब कैप्टेन साफ 4 डाउन बैटिंग करते हैं, मतलब lower middle order में बैटिंग करते हैं, और full overs बोलिंग करते हैं, डेट में भी डालते हैं, शुरुवात में भी डालते हैं, ये बात आपको ध्यान रखना होगा, recent form ठीक ठाक रहा है, 30 runs और 1 wicket, 4 wicket, बोलिंग 1st करते हुए, 19 run और 1 wicket, यहाँ पे 17 run और 1 wicket, 1 wicket, 1 wicket, 1 wicket, तो जनता इनको captain बना के लेके जाएगा, अपने dream 11 टीम में आप भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, दोस्तों उसके बाद आजाते हैं, कोशिक घोश, जोको एक opening batsman है, recent form आप इनका देखी सकते हो, 41, 38, 64, 46, 37, बीच बीच में आप 7, 7, 12 का भी innings देख सकते हो, बट अगर इस match में यह 40 प्लस कोई innings खेल जाते हैं, तो आपके लिए काफी अच्छे trump player साबित हो सकते हैं, क्योंकि इनका selection है, सिर्फ और सिर्फ 16 परसंट आपको batting section में मिल जाएगा, तो खेलते हैं, तो grand league के team में जरूर से try कीजएगा, दोस्तो फिर आते हैं, अर्गदिप शाहा और D. नियोगी, अर्गदिप शाहा विकेट कीपर batsman है, जो right hand head batsman है, 50, 14, 37, 73 इनका recent form रहा है, और U25 का मतलब है under 25 player है, अच्छा, इससे पहले मैं आपको और एक चीज़ बताना चाहूंगा, generally जो season 1 हुआ था, इस particular tournament का, बाइजूस Bengal T20 Cup का, वहाँ पे दूसरे states से भी players आते थे, और खेलते थे, पर इस बार COVID reasons के चलते, बाहर से player नहीं ला रहे हैं, बिंगॉल में, और बिंगॉल में ही जो under 23, under 19, under 25 के player है, उनको मौका दिया जा रहा है, ठीक है, senior players के साथ, तो इसलिए ऐसे-ऐसे players आपको दिख जाएंगे, जो under 25 खेले हैं, under 23 खेले हैं, और इस बार teams में मौजूद हैं, at least squad में मौजूद है, और मेरा expectation है, कि एक से दो player उनमें से जरूर आपको playing 11 में दिख जाएंगे, तो उनमें से एक है इस match में, अरगदीब शाहा जिनका recent form काफी अच्छा रहा है, और इनका selection अगर आप सुनोगे तो चौक जाओगे, देर परसेंट, दोस्तों उसके बाद आज आते हैं, तीन अंडर 25 के और players जो के squad में मौजूद है, डी नियोगी, संबीद दास और इसके असीफ होसें, डी नियोगी middle order batsman है, कभी-कभी opening भी कर लेते हैं, recent form उतना कुछ खास नहीं है, selection भी कुछ खास नहीं है, तो उस हिसाब से आप avoid कर सकते हैं, संबीद दास, अंडर 25 player, 6 innings में 63 runs बना हैं, average 12.60 का है, bats at number 4, number 4 पे batting करते हैं, 2 out हो जाने के बाद यह आते हैं generally, बाकि इसके असीफ होसें, अंडर 25 के player हैं, recent form देखिए, 64, 18, 13, 16 not out, 33, यहाँ पे 73, तो काफी अच्छे form में रहे हैं, तो आप इनको चाहो तो try कर सकते हैं, इनका भी selection, under 2% आपको दिख जाएगा, दोस्तों उसके बाद आ जाते हैं, 4 और under 25 के players, जोके squad में मौजूद हैं, देखिए, आर्यमान सिंग, जो batting section में, बिल्कूल नीचे आपको दिख जाएंगे, सिर्फ और सिर्फ एक परसन selection के साथ, average 29.83 का, अपने club के लिए नमबर 3 पे खेलते हैं, recent form ठीक ठाक रहा है, अब जरूर से try कर सकतो, standard batsman है, quality batsman है, अगनीव पान, जो wicket keeping section में आपको दिखेंगे, और लगबग 88% का selection है, average 22 का, अब try कर सकते हो, नमबर 5 पे batting करते हैं, बाकि अनूच कुमार सिंग, इनका भी selection ठीक ठाक है, bats at number 4, average देखिए 52.28 का, highest 123 not out, तो बहुत quality batsman है, जरूर से try कर सकते हैं, दोस्तो उसके बाद आजाते हैं, देपतानू बैद्या, under 25 के player है, 31 innings में 441 runs, batting से उतना कुछ खास contribution नहीं रखते हैं, बाट bowling से लगभग 1 inning में 2 wicket on an average निकालते हैं, 42 inning में 91 wickets निकाल चुके हैं, left arm orthodox spinner है, अपने कोटे का complete over करते हैं, bowling section में आपको मिल जाएगा, अब जरूर से try कर सकते हो, सॉंबित, नाक एन सूरज, सिंधु, जैसवाल, इन दोनों का मुझे कोई record नहीं मिला है, जैसे ही मिलता है, मैं आपको टेलिग्राम चैनल पे भेज़ दूँगा, दोस्तों बात कर लेते हैं, आयान गुपता की, जोके मिडल ओडर में बैटिंग करता है, नमबर 4 से नमबर 5 तक, पार्ट टाइम बोलिंग करता है, बट एवरेज 40 का है, तो अगर इनके टीम का बैटिंग पर्स्ट होता है, तो आप ग्रैंड लिग में इनको जरूर से try किजेगा, और लाउंडर सेक्शन में आपको दिखेंगे, सिर्फ और सिर्फ देर परसंट इनका सिलेक्शन है, बाकी कनिक्स शेथ जिनका सिलेक्शन 28 परसंट आपको दिख जाएगा बोलिंग सेक्शन में, 15 इनिंग में 119 रन, एवरेज 17.27 का, बाकी 26 इनिंग में 42 विकेट्स निकाल चुके हैं, और 7 डाउन बैटिंग करते हैं, तो जरूर से इनको try कर सकतो differential pick के दड़ा, दोस्तों बात कर लेते हैं, श्रियान चक्रबर्ती का, जोके एक must pick है इस मैच में, क्योंकि 50 इनिंग में 96 विकेट्स निकाल चुके हैं, left arm orthodox spinner है, फिर आते हैं अजाज अंसारी, जोके चाइना मैन बोलर हैं, एक इनिंग ही बोलिंग किये हैं, टी 20 मैचस में तीन विकेट्स निकाले हैं, बाकी सोमधिप मंडल, ये भी एक इनिंग में बोलिंग करते हुए, तीन विकेट्स निकाले हैं, 3-4-24 इनका फिगर रहा था, जहाँ पे अजाज अंसारी का फिगर रहा था, 3-4-23, सोमधिप मंडल आपको बोलिंग सेक्शन में मिलेंगे, बिलकुल नीचे, जिनका सिलेक्शन सिर्फ और सिर्फ एक परसेंट आपको दिख जाएगा, बाकी आयूश कुमार सिंग, बैटिंग सेक्शन में 12 परसेंट सिलेक्शन के साथ आपको दिख जाएगा, ओपेनिंग बैट्समेन हैं, और 35.28 का एबरेज रखते हैं, तो आप समझ सकते हैं, अगर इस मैच में भी ये 35 ये 45 तक कर जाते हैं, तो कितने अच्छे ग्रैंड लिग में आपको टॉप पे लेके जा सकते हैं, बाकी रामरीत भटाचाडिया का कोई रेकॉर्ड मुझे अब तक नहीं मिला है, दोस्तो अब तक हमने ग्राउंड के बाड़े में और पिच के बाड़े में अच्छा खासा इंफॉर्मेशन गैदर कर लिया, और उसके साथ-साथ, कृष्णन अगर चैलेंजर्स के टीम में मौझूद, स्क्वाड में मौझूद, हर एक प्लेयर के बाड़े में हमने बाड़ी किसे बात कर लिया है, तो hopefully वीडियो में दिया गया आप तक का information and analysis आपको अच्छा लगा समझ में आया, अगर कुछ भी समझ में ना आए, तो आप comment section में comment करके जरूर पूछ सकते हम आपको reply जरूर से करेंगे, उसके साथ साथ अगर आपको समझ में आया, तो चैनल को एक subscribe जरूर से कर दीजिएगा, और एक comment करके जरूर से बताइएगा कि क्या हम और add कर सकते हैं अपने वीडियो में ताकि आपको और ज्यादा help हो, तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और दूसरे टीम का भी squad analysis हम कर लेते हैं, आचा, captain of दुर्गापूर डैजलर्स है अभिशेक रामन, जोके left-handed batsman है, right arm off break bowling करते हैं, 63 innings में 2373 runs, average 40.74 का highest 127 का, bats at number 3 और opens, कभी-कभी opening करते हैं, कभी-कभी number 3 पे खेलते हैं, तो एक must try बन जाते हैं, दोस्तों यहाँ पे और एक चीज में आपको वताना चाहूंगा, यहाँ पे अभिशेक दास जिनका average 33.62 का है, batting करते हैं, opening या number 3 पे, यहाँ पे अर्णव चौधरी, जो left-handed batsman है, और इनका selection है 93% का, यह आपको मिल जाएंगे all-rounder section में, तो आप जरूर से इनको grand league में try कीज़ेगा, अर्णव चौधरी, दोस्तों उसके बाद आज आते हैं, और एक trump player सुहम चैटर जी, जिनका average है 53.16 का highest 132 का, number 4 पे batting करते हैं, इनका selection अगर आप देखोगे, सिर्फ और सिर्फ 19% का batting section में आपको दिख जाएंगे, उसके बाद मिर्जा दानिस आलम, जो right-handed batsman है, right-up medium bowling भी करते हैं, 17 inning में 18 wicket निकाल चुके हैं, opening करते हैं, और 57 का average रखते हैं, ये तो must pick हो ही जाते हैं, बट इनको आपको grand league में try करना है, क्यूंकि 53 का average ये रखते हैं, और selection है सिर्फ 19% का, दोस्तो उसके बाद आ जाते हैं, और एक trump player के पास, नाम है रितिक चैटर जी, right-handed batsman, right-arm off-spin bowler, 74 inning में 33 का average रखते हैं with the bat, highest 122 का, middle order में batting करते हैं, number 6 पे, and 79 innings में 82 wickets निकाल चुके हैं, middle overs में bowling भी डालके, अच्छा कासा 1-2 wickets निकाल सकते हैं, तो बहुत अच्छे trump pick है, इनका selection आपको 19% का दिखेगा, all rounders section में आपको मिलेगा, बारी बारी ये all rounders को rotate करते हुए जाएगा, आपको बहुत ज़्यादा फाइना मिलेगा, जुस्तो अब बात कर लेते हैं, संदीपन दास के बारे में, जिनका career average और recent form कुछ खास नहीं रहा है, तो आप चाहो तो avoid कर सकते हो, अरकर सरकार, जिनका bowling section में 9 credit के साथ 12% selection आपको दिख जाएगा, 56 innings में 43 wickets निकाल चुके हैं, बट बैटिंग भी अच्छा खासा कर सकते हैं, हाला कि बैटिंग काफी नीचे करते हैं, तो चाहो तो आप risk लेके छोड़ सकते हो, बाकि आयान भटा चार्जी, जिनका selection 89% है, बट मुझे इनके बारे में कुछ खास record नहीं मिला, चार innings में सिर्फ 12 run ही मिला है, wickets 0 मिला है, तो आप चाहो तो ले सकते हो, opening करते हैं ये, दोस्तो उसके बाद आ जाते हैं, शकीर हबीब गान्थी, जो के right arm off spin bowling करते हैं, left handed batsman है, wicket keeping section में आपको मिल जाएंगे, बहुत ज़्यादा कम selection आप try कर सकतो, average 22.5 कर रखते हैं, दीपक प्रसाद average 78.83 का, और इनका selection आप देखोगे तो आप चौक जाओगे, अभी जाके check करो, आपको पता चल जाएगा, विकेट्स तो कुछ खासते ही निकाले हैं, नंबर 4 पे बैटिंग करते हैं, specially while बैटिंग first ज़्यादा important हो जाते हैं, तो दीपक प्रसाद जी का 2% selection के बाद आज आते हैं और इत्र चैटर जी पे, जिनका selection 91% है और होना भी चाहिए, क्योंकि 79 इनिंग में 144 विकेट निकाल चुके हैं, लेफट आम और्थोडॉक्स स्पिनर हैं, अच्छा खासा विकेट टेकर हैं, जरूर से आप ट्राई कर सकतो, एस के फर्दिन हक, अंडर 25 के बोलर हैं, 7 इनिंग में 9 विकेट निकाले हैं, बोलते बोलते और एक ट्राम प्लेयर आ गया, नोमन मंसूर, जोके लेफट आम और्थोडॉक्स स्पिनर हैं, मतलब लगभग डबल आप कह सकते हो, डबल के करीब, ठीके, तो इनका सिलेक्शन 1.33% का है, तो आप जरूर से इनको ग्रैंड लीग में ट्राई कीजएगा, अगर खेलते हैं तो, ठीके, बाकी सायान घोस, जिनका मुझे कुछ खास रिकॉर्ड नहीं लगा, तीन इनिंग में 60 रन्स, हाइस 48 का, मतलब एक इनिंग में 48 नॉट आउट किये, तो बाकी दो इनिंग में फ्लॉक गये थे, सीधा-सीधा बात है, दो इनिंग में एक विकेट निकाल चुके हैं, ओपेनिंग बैटर है, और दो से तीन ओवर बोलिंग भी डालते हैं, तो, रिलाइबल आप्शन है, क्योंकि ओपेनिंग भी करते हैं, दो से तीन ओवर बोलिंग भी कर देंगे, रिस लोगे तो इनको आप छोड़ सकते हो, पॉशन सिंग का, काफी अच्छे बोलर हैं दोनों, राइटाम मीडियम और लिफटाम मीडियम, अब जरूर से ट्राइ कर सकतो, एज डिफरेंशिल पिक्स, और ग्रैंड लिग में तो ट्राइ करना ही हैं, अगर खेलते हैं तो, दोस्तो उसके बाद आज आते हैं, रोहित कु मार 2 के नाम से, सिलेक्शन परसंडेज इनका अंडर 10 परसंड आपको दिख जाएगा, बाकि अभिशेक पूरेल, विकेट कीविंग सेक्षन में आपको दिखेंगे, आप चाहोते अवाइट कर सकते हो, दोस्तो लास्ट में आपको दिख जाएंगे, इमान चौधरी, जो के middle overs में bowling डालते हैं, leg break bowler है, right handed batsman है, ये कभी-कभी opening भी कर लेते हैं, कभी-कभी number 4 पे भी आजाते हैं, कभी-कभी number 8 पे भी आजाते हैं, तो ये थोड़ा सा दिक्कत इनके बारे में रहा है, कि prediction करना इनके बारे में बहुत ज़्यादा मुश्किल है, कि opening करेंगे, या middle order म में खेलेंगे, या lower middle order में खेलेंगे, 17 इनिंग्स में 23 विकेड निकाल चुके हैं, इनके leg spin bowling के मदद से, तो काफी अच्छे विकेड टेकर है, प्लस बैटिंग से भी 23 का average रखते हैं, all rounder section में आपको दिखेंगे, सिर्फ 1.5% selection के साथ, तो और एक trumpet जाते-जाते मैंने आ आपको बता दिया, दोस्तो वीडियो के आखिर में, मैं आपसे फिर से एक बार request करना चाहूंगा, कि अब तक का वीडियो में दिया गया information, अगर आपको समझ में आया, अच्छा लगा, मैच को लेके थोड़ा सभी confident आप फिल कर रहे हो, तो चैनल को जरूर से subscribe कर लिजेग क्योंकि एक subscription हमारे लिए बहुत ज़दा matter करता है, हमारे लिए बहुत ज़दा motivation का काम करता है, उसके साथ-साथ अगर आपको कुछ भी समझ में ना आए, तो आप एक comment करके जरूर से हमें पूछ सकते हैं, हम आपको reply जरूर से करेंगे, तो इसी के साथ-साथ हम देख लेत का, फिलाल का team combination, तो दोस्तों मैंने फिलाल ये 6-5 का combination बनाया है, जहां पर मैंने captainship दिया है, ए नंदी को, vice captain के लिए मैं आपको aim आलम, या फिर W chattergy का reference जरूर से दूँगा, या फिर I-43, इन तीनों में से ही आप vice captain बनाने का कोशिश कीजेगा, in case इन तीनों में से, या फिर इन 11 में से अगर कोई नहीं खेलता है, तो टोस्तों के बाद आपको final team with base and suggestions आपको मिल जाएंगे हमारे telegram चैनल पे, जिसका link इस वीडियो के description section में आपको मिल जाएगा, आप जाके join कर सकते, मैं आपको मिलूंगा next वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए मिलू आपको कि अथस्वेस 12 अन mission कर दिए सिर सकतेने कर सकत